मुश्कार दोस्तों मैं वी चत्रवेदी पात पांदेर एड्यूकेशन यूटूब चनल पर आप सभी मिंत्रों का त्वागत करता हूं मित्रों आपसे नहीं विद्र ने थे मारे चनलने पर पर धामा रहें आपको लाइक करें, सेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकम भी देवाएं, जिसके सुक्षा जगस्वादी जो भी महत्पूर अप्रेट हो, अमारे चैनल के मतम सेता सिग्र प्राप्त होसके ज़सा कि आज के समाचारपतों में सबसे महत्पूर सुचनाओं में से कुछ सुचना है इस प्रकार से है पहली सुचना है कल देर साम, जो PRT है, PGT है और TGT है, उसकी answer की KBS के द्वारा जारी कर दी गई है इस पे आप जो आपतिया है, वो अपनी सब्मिट कर शकते हैं, तो इसके लिए आप अपने answer की देख लीजिए, जो की आपकी 12 तारीक तक उपलब रहेगी तो यह आप अगर आगर इसमें परिक्षा दिये हैं, तो आप इसमें देख लीजिए और क्लियर कर लीजिए, वहीं आगली जो सूचना है, सासर प्रशासर और करमशारी, पुलिस विभाग में 7000 चालुकों की भरती प्रक्रिया सुरूप, तो ऐसे अभिहारती जिनके पास ड्राइबर लासंस आदी है और लगवग 32 साल एज मैक्सिमम है, यह जो है आवेदन इसमें कर पाएंगे और यह अच्छी खबर है, पुलिस विभाग में अच्छी चालुक की करीब 7000 पदों पर भरती की पकाइदा सुरू हो गई है, डियाजी लाजिस्टिक बालेते इने मसमस ADG जोन के विष्णर पुलिस कप्तानों PCS, PSA सब के लिए जो ड्राइबर है, उनकी कवी को पूरा करने के लिए प्रक्रिया प्रारम करवा रही है, वही मुल्यांकन के लिए कल से प्रसिच्छन एक लाग तीराली सजार नाव सुद तैय कर दिया है, और अब इसम आपने देख लिया, कि कल जो है ट्रेणिंग की दी जाएगी, वही मुख परिक्षा से 18 का अभ्यार्थन निरस्त कर दिया गया, खान निरचक भरती पर किया की ये बात है, आपको बता दे कि मुख परिक्षा के लिए आविदन आयोगन मांगा था, जिसमें से 18 के अभ्यार सुक्रवार को नोटिस जारी कर दिया था, विज्यापन की सरते ना पुरा करने से समद्ध में यह निरना लिया गया, वहीं CUT, UG के लिए अब 30 तक आवेदन, अब कंबाइन जो इंटरेंस हो रहा है, उसके लिए आवेदन तीथी बढ़ा दी गई है, अब यह तीथी 30 तक हो गई है, वे अभ्यारती जो 12 पास आउट हुए है, उनके लिए अच्छी कबर है कि इसमें 30 तारिक तक आप आवेदन कर पाएंगे, अगली जो महतपुर अपडेट निकल के आ रही है, वो आ रही है, 70.44 प्रतीशत ने दिया स्टेनोग्राफर स्किल टेस्ट, जो स्किल है, उसके लिए इस्किल टेस्ट के अभ्यारती जो है, बताया गया है, 70.44 प्रतीशत ने इस्किल टेस्ट दिया है, ये इस्टेनोग्राफर ग्रेड़ सी और डी की भरती 2022 थी, तो आगे जो प्रक्रिया होगी, जल्दी अपनाई जाएगी, ऐसा कि आज के समाचार पत्रों में कई सुचनाएं हैं, और यह एक समस्या बन गया है अभ्यारतीयों के लिए, क्योंकि इसका समाधान जल्द खो जाने जा रहा है, जिसकी वज़ा से ने वेकंसी जाद नहीं रही है, और इसको जो है लखनों, इसका हेड आफिस करने की भी बात कही जा रही है, जिस पर कि विचार नहीं किया जा रहा है, जो कि कहीं न कहीं योगी सरकार की नकामी है, और अगर कहीं फेल हो रहा है, व्यवस्था तो उसमें युवा की यो ये व्यवस्था है, जौब देने की, उसमें जो है सरकार फेल हो रही है, नकल पे नकल कसने के साथ साथ रोजगार के बारे का होनी चाहिए इसमें अहम जिम्दारी है लेकिन यहां सरकार इससे भाग रही है इन्हीं सारी महत्पूल आपडेट के साथ सुचना सुनने के लिए आप सभी मित्रों का बद धन्य बात हमारे चैनल को लाइक से रहे सब्सक्राइब करें थाइंक यू वेडिवाश